सरकार ने कर्मचारी भविष्य निधि संगठन यानी EPFO को Equity और संबंधित निवेश से आय को शेयर बाजार में फिर से निवेश करने की मंजूरी दे दी है। सरकार की ओर से जारी अधिसूचना में यह कहा गया कि निवेश की राशि तय सीमा से अधिक नहीं होनी चाहिए। Equity में EPFO का निवेश केवल Exchange Traded Fund यानी कि ETF के जरिए होता है। 31 July तक कुल निवेश 2 लाख करोड़ रुपए से अधिक है। वर्तमान में EPFO के साढ़े छह करोड़ से अधिक सदस्य यहां पर मौजूद हैं। असर, इस फैसले का बाजार को पे किस तरीके का असर आप देख रहे हैं?
शेयर बाजार को इस फैसले का फैसले से काफी उम्मीद है, पर चावल की अंतर्राष्ट्रीय मांग को लेकर एक महत्वपूर्ण बात और ध्यान रखना जरूरी है भारतीय बाजार के दृष्टि से भी और भारतीय महंगाई के दृष्टि से भी कि थाईलैंड में भी सूखे की चेतावनी की घोषणा कर दी गई है। फिलीपींस में किसानों ने चावल की या धान की बुवाई रोकी है क्योंकि वहां पर पानी की कमी है और सूखे का खतरा है। केवल चीन में थोड़ी परिस्थिति बेहतर दिखाई दे रही है, लेकिन दुनिया भर में चावल के बाजार की जो महंगाई है वो ट्रैवल करके यात्रा करते हुए दुनिया के हर देश के भीतर आएगी। EPFO का फैसला लंबे समय से प्रस्तावित था। पिछले दो तीन महीने से चार महीने से इस पर चर्चा चल रही थी कि भारत का जो भविष्य निधि संगठन है वो जब Equity या बाकी इन्वेस्टमेंट्स में या बाकी ETF इन्वेस्टमेंट में अपना निवेश बेचता है तो उसे दोबारा निवेश करने के लिए छूट मिल, मिल, आ, दी जानी चाहिए stock market में या शेयरों में। सरकार ने जो नया नई अधिसूचना जारी की उसकी भाषा में बदलाव किया और उस भाषा में बदलाव के जरिए कहा गया है कि जो रिडम्पशन से या sale of equity and other instruments यानी ETF में लगाए हुए पैसे पैसे का की वापसी हो या बिक्री हो, उस पैसे का शेयर बाजार में निवेश किया जा सकता है। इससे शेयर बाजार को नए निवेश की उम्मीद बंधी है। शेयर बाजार में थोड़ा ज्यादा पैसा निवेश के लिए पहुंचेगा। इसमें रिस्क भी है, पर आ, सरकार EPFO ऑर्गेनाइजेशन से कहा गया है कि उसके लिए जो निर्धारित निवेश की, की सीमा है उस सीमा से बाहर ये निवेश नहीं जाना चाहिए।